नमस्कार, मैं N Rajendra Singh, Assistant Professor, Department Of Political Science, BSR Government Arts College Alwar. हम लोग बीए भाग द्वितीय के प्रथम प्रश्न पत्र प्रमुख राजनीतिक व्यवस्थाएँ या सिलेक्टेड Political सिस्टम्स के अंतर्गत ब्रिटिश संविधान को पढ़ रहे हैं और हमने पिछले वीडियो में ब्रिटिश संविधान के विकास के संबंध में आपको बताया था और उसी वीडियो की कड़ी में उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम उसके दूसरे भाग को प्रारंभ करते हैं। जो ब्रिटिश संविधान के विकास की कहानी चल रही थी उसमें हम बताया था आपको कि ब्रिटिश संविधान का जो इतिहास है विकास का छह कालों में, छह युगों में विभाजित किया गया है। तीन के बारे में हम अपने पिछले व्याख्यान में, पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, उसी को हम कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ते हैं। अब आता है चौथा काल, ट्यूडर काल। इसमें क्या होता है, पिछला जो तीसरा काल था उसमें क्या था, संसद शक्तिशाली हो गई थी और हमने आपको बताया था कि उसने इतनी शक्ति ग्रहण कर ली थी कि वह राजाओं को अपने पद से हटा भी सकती थी, हटाने लगी थी। लेकिन ट्यूडर काल में क्या होता है, पुनः कठोर राजतंत्र की स्थापना हो जाती है और इसका जो काल है वह चौदह सौ पिचासी से सोलह सौ तीन माना गया है। चौदह सौ पिचासी में इंग्लैंड में कौन सत्ता पर बैठते हैं, हेनरी ट्यूडर। ठीक है, ट्यूडर काल है तो हेनरी ट्यूडर वहां के सम्राट बनते हैं और ट्यूडर जो थे शक्तिशाली और योग्य शासक थे। उन्होंने सामंतों को नियंत्रित कर स्वेच्छाचारी शासकों की भांति शासन किया, लेकिन साथ में उन्होंने जनता के हित को भी दृष्टि में रखा। सामंतों को नियंत्रित किया और एक स्वेच्छाचारी या निरंकुश शासक की भांति उन्होंने शासन करना प्रारंभ किया, लेकिन उन्होंने खास बात क्या थी, जनता के हितों को भी उन्होंने अपने ध्यान में रखा। अपने शासन के दौरान जनता के हितों की उन्होंने कभी भी उपेक्षा नहीं की। इस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता क्या रही कि जो राजकीय शक्ति थी पोप या चर्च के नियंत्रण से मुक्त हो गई। ये इंपॉर्टेंट बात है कि राजकीय शक्ति पोप या चर्च के नियंत्रण से मुक्त हो जाती है। और इस काल में चूंकि कठोर राजतंत्र की स्थापना होती है तो संसद का महत्व स्वतः ही घट जाता है। ट्यूडर राजाओं ने विपुल धनराशि एकत्रित कर ली और उन्होंने संसद को बुलाने की आवश्यकता ही नहीं समझी। तो ट्यूडर काल क्या था, कठोर राजतंत्र की स्थापना का काल था। पांचवा काल आता है अब स्टुअर्ट काल, और इसकी क्या विशेषता है, निरंकुश राजतंत्र और सीमित राजतंत्र के पक्षों में संघर्ष होता है और लोकतंत्र की आधारशिला रखी जाती है। और इसका जो समय है सोलह सौ तीन से लेकर सत्रह सौ चौदह के बीच का काल है। तो निरंकुश राजतंत्र और सीमित राजतंत्र के पक्षों में संघर्ष होता है और लोकतंत्र की आधारशिला इस काल में रखी जाती है। हम इसको देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं इसको। महारानी एलिजाबेथ का कोई पुत्र नहीं था और न ही कोई निकट संबंधी था, और उसकी मृत्यु के बाद 1603 ईस्वी में इंग्लैंड का सिंहासन जो है इंग्लैंड स्कॉटलैंड के राजा जेम्स प्रथम के हाथ में आ जाता है। महारानी एलिजाबेथ जो उस समय वहां की साम्राज्ञी या महारानी थी, उनका कोई पुत्र नहीं था, कोई निकट संबंधी नहीं था। तो क्या हुआ, 1603 में इंग्लैंड के सिंहासन पर कौन बैठा? स्कॉटलैंड का राजा जेम्स प्रथम। 1625 में उसका पुत्र चार्ल्स प्रथम उसकी मृत्यु के बाद गद्दी पर बैठता है, चार्ल्स प्रथम, और उसने संसद की उपेक्षा और मनमानी करना प्रारंभ कर दिया और राजा के दैवी अधिकारों और विशेषाधिकारों पर बल देना प्रारंभ कर दिया। ठीक है, राजा के दैवी अधिकार और उसे विशेष अधिकार। राजा के दैवी अधिकार का मतलब ही होता है कि राजा जो है ईश्वर का प्रतिनिधि है, ठीक है ना। तो राजा के दैवी अधिकारों तथा विशेषाधिकारों पर बल देना प्रारंभ कर दिया। ऐसी स्थिति में उसका संसद से झगड़ा प्रारंभ हो गया और 1628 में संसद जो है चार्ल्स प्रथम से एक अधिकार याचना पत्र, पिटीशन ऑफ राइट राइट्स को मनवाने में सफल हो जाती है। 1628 में संसद क्या करती है, चार्ल्स प्रथम जो सम्राट है उससे एक अधिकार याचना पत्र को मनवाने में, अर्थात उस पर हस्ताक्षर करवाने में सफल हो जाती है, जिससे क्या हुआ, राजा की शक्ति पर कुछ महत्वपूर्ण प्रतिबंध लग गए। अधिकार याचना पत्र, पिटीशन ऑफ राइट्स। संसद के दबाव में चार्ल्स ने उस अधिकार याचना पत्र पर हस्ताक्षर तो कर दिए या स्वीकृति दे दी, किंतु उसमें जो बातें कही गई थी उसको उसने पालन नहीं किया, यानी अपने वचन को नहीं निभाया। तो संसद ने क्या किया, इसका विरोध किया और इसके प्रतिक्रिया स्वरूप सम्राट ने संसद को भंग कर दिया और 11 वर्ष तक संसद के बिना ही उसने शासन किया। तो 11 वर्ष तक संसद उसने भंग कर दी। संसदीय नेताओं ने सम्राट की इस निरंकुशता का विरोध किया। संसद के जो नेता थे, सम्राट की जो इस प्रकार की निरंकुशता थी, संसद को भंग कर देने का जो कार्य था, उसका विरोध किया। तो इस चक्कर में सम्राट और संसदीय नेताओं के बीच संघर्ष प्रारंभ हो जाता है, जो 1642 से 1645 तक चलता है और एक गृह युद्ध की स्थिति, सिविल वॉर की स्थिति वहां पर आपको दिखाई देती है, हमको दिखाई देती है। इस गृह युद्ध में संसदीय नेताओं की जीत होती है अंत में, और सम्राट चार्ल्स पर मुकदमा चलाया जाता है और सोलह सौ उनचास में उन्हें मृत्युदंड दे दिया जाता है। समझ में आई बात आपको बच्चों? आगे बढ़ते हैं हम। इस काल की जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, महत्वपूर्ण तथ्य हैं, महत्वपूर्ण घटना चक्र चलता है, उनमें से कई सारी चीजें हैं जो हमें जानना आवश्यकता है। पहली है गणतंत्र की स्थापना। सोलह सौ उनचास में मृत्युदंड दे दिया जाता है राजा को। तो इंग्लैंड में राजतंत्र तथा लॉर्ड सभा का अंत कर क्रामवेल, एक नया नाम आ रहा है, क्रामवेल की अध्यक्षता में गणतंत्र की स्थापना की गई। ठीक है, सोलह सौ उनचास में इंग्लैंड में राजतंत्र तथा लॉर्ड सभा का अंत कर दिया गया और गणतंत्र की स्थापना की गई। किसकी अध्यक्षता में? क्रामवेल की अध्यक्षता में। और उस समय एक लिखित संविधान भी अपनाया गया। लेकिन 3 सितंबर सोलह सौ अट्ठावन को क्रामवेल की मृत्यु हो जाती है। तो इसके बाद पुनः राजतंत्र वहाँ स्थापित हो जाता है। पुनः राजतंत्र की स्थापना, गणतंत्र और लिखित संविधान जो थे ब्रिटिश लोगों के, ब्रिटिश लोगों के स्वभाव के अनुकूल नहीं थे। अतः जैसे ही क्रामवेल की मृत्यु होती है तो गणतंत्र और लिखित संविधान का अंत हो जाता है। 1660 में चार्ल्स प्रथम का पुत्र चार्ल्स द्वितीय गद्दी पर बैठता है और पुनः राजतंत्र की स्थापना इंग्लैंड में हो जाती है और उसने सोलह ईस्वी तक शासन कार्य किया। अब देखते हैं कैबिनेट का उदय। प्रीवी काउंसिल, तो प्रीवी काउंसिल के बारे में आपको बताया था कि राजा ने कुछ महत्वपूर्ण लोगों की एक संस्था बनाई थी, प्रमुख मंत्रियों की प्रीवी काउंसिल। अब एक बड़ी संस्था बन गई थी इस काल में, प्रीवी काउंसिल एक संस्था जो थी बड़ी संस्था बन गई थी। तो चार्ल्स द्वितीय, जो सम्राट चार्ल्स, चार्ल्स द्वितीय, चार्ल्स सेकंड थे, उन्होंने सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तियों की एक समिति से परामर्श लेना शुरू कर दिया। प्रीवी काउंसिल बड़ी थी तो उससे सलाह मशवरा करना राजा के लिए संभव नहीं था। तो उसने क्या किया, सोलह सौ सड़सठ में कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तियों की एक समिति बनाई और उससे परामर्श लेना शुरू कर दिया, जिसे काबाल नाम दिया गया, सी ए बी ए एल। हम इसे आगे पढ़ेंगे। ये जो पाँच अक्षर हैं सी ए बी ए एल, ये उन व्यक्तियों के नाम के प्रथम अक्षर हैं जिनसे मिलकर वह समिति बनी थी, इसलिए इसे काबाल नाम दिया गया। और इसी काबाल से कालांतर में कैबिनेट का उदय इंग्लैंड में होता है। एक हैबियस कार्पस एक्ट भी इस समय आया था, वो क्या था? हैबियस कार्पस एक्ट जो है चार्ल्स द्वितीय के शासनकाल में सोलह सौ उन्यासी में पारित किया गया और इसमें क्या व्यवस्था की गई कि बिना अभियोग चलाए किसी भी व्यक्ति को नजरबंद नहीं रखा जा सकता। ओके, हैबियस कार्पस एक्ट के द्वारा यह व्यवस्था की गई। अब आती है इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लीजिए। सोलह सौ पिचासी में चार्ल्स द्वितीय की मृत्यु के बाद उसका भाई जेम्स द्वितीय गद्दी पर बैठता है। चार्ल्स द्वितीय की सोलह सौ पिचासी में मृत्यु हो जाती है और जेम्स द्वितीय गद्दी पर बैठता है, लेकिन वह तीन वर्ष ही शासन कर पाया। सोलह सौ पिचासी में बैठा और सोलह सौ अट्ठासी में तक ही वह शासन कर पाया। क्या वजह रही तीन साल तक ही शासन करने की? उसने क्या किया, संसद की अनुमति के बिना कानून रद्द करने का अधिकार धारण कर लिया। उसने यह अधिकार प्राप्त कर लिया कि वह बिना संसद की अनुमति के किसी भी कानून को रद्द कर सकता है। इसकी वजह से संसदीय नेता अप्रसन्न हो गए और उन्होंने क्या किया, जेम्स द्वितीय को गद्दी से हटाने के लिए ऑरेंज नाम का जो प्रदेश था उसके राजकुमार विलियम तृतीय को इंग्लैंड पर आक्रमण के लिए आमंत्रित कर दिया। ठीक है ना, संसद में और राजा में गतिरोध की स्थिति आ गई थी क्योंकि राजा ने कानून रद्द करने का अधिकार ले लिया था। तो संसदीय नेता अप्रसन्न हो गए, तो उन्होंने क्या किया, चार जेम्स द्वितीय को गद्दी से हटाने के लिए किसे आमंत्रित किया, ऑरेंज प्रदेश के राजकुमार विलियम तृतीय को। विलियम तृतीय ने एक विशाल सेना के साथ इंग्लैंड पर आक्रमण किया, लेकिन जेम्स द्वितीय ने क्या किया, देखा कि सब सारे पक्ष उसका साथ छोड़ चुके हैं, तो वह फ्रांस भाग गया। और इस प्रकार बिना किसी रक्तपात या बिना किसी हिंसा के ही जो वांछित जो परिवर्तन होना था वह परिवर्तन हो गया। इस घटना चक्र को क्या कहा जाता है, इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति, ग्लोरियस रिवॉल्यूशन ऑफ इंग्लैंड के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसमें किसी प्रकार की हिंसा या रक्तपात आपको देखने को नहीं मिलेगा। विलियम तृतीय इंग्लैंड पर आक्रमण करते हैं तो जेम्स द्वितीय वहाँ से भाग जाते हैं फ्रांस बिना युद्ध किए। तो इस घटना चक्र से राजा या शासन की निरंकुशता पर रोक लगी और संसदीय प्रभुसत्ता की स्थिति का प्रारंभ हुआ। राजा की निरंकुशता पर रोक लग गई इस घटना से और संसदीय संसद की प्रभुसत्ता पुनः स्थापित हो गई तथा यह क्रांतिकारी परिवर्तन जो हुआ बिना किसी रक्तपात के हुआ, इसलिए गौरवपूर्ण क्रांति के नाम से जाना जाता है। तो गौर हम आ, आपको आशा है एक गौरवपूर्ण क्रांति का जो पूरी घटना है या जो घटना चक्र है आपको समझ में आ गया होगा। हम आगे बढ़ते हैं। अब अधिकार पत्र बिल ऑफ राइट्स सोलह सौ निवासी, यह क्या था? गौरवपूर्ण क्रांति के बाद विलियम व मेरी को ब्रिटेन का सम्मिलित रूप से शासक बना दिया गया और इस अवसर पर संसद जो है सम्राट से एक अधिकार पत्र पर हस्ताक्षर करवाने में सफल हो गई। उस अधिकार पत्र की प्रमुख बातें क्या थी, आप देख लीजिए। संसद की पूर्व स्वीकृति के बिना राजा कोई कर नहीं लगा सकता, पहली बात। राजा को वर्ष में कम से कम एक बार संसद की बैठक अवश्य बुलानी होगी। दूसरी बात, संसद की पूर्व स्वीकृति के बिना राजा कोई सेना नहीं रख सकता। ठीक है, राजा अपनी स्वार्थ पूर्ति हेतु उच्चायुक्त जैसे किसी नवीन न्यायालय की स्थापना नहीं कर सकता और संसद में जनता के प्रतिनिधियों को भाषण की स्वतंत्रता प्राप्त होगी। ये पाँच बातें थी उस अधिकार पत्र की जिस पर सोलह सौ निवासी में विलियम व मेरी ने हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, मुनरो ने इस अधिकार पत्र के महत्व पर प्रकाश डाला और कहा है इससे पार्लियामेंट की वैधानिक प्रभुता की घोषणा की गई।
एक उत्तराधिकार अधिनियम भी आता है, हम उसको भी देख लेते हैं। विलियम और मेरी के कोई संतान नहीं थी, जो शासक सम्मिलित रूप से शासन कर रहे थे ब्रिटेन का, विलियम तथा मेरी। 1701 में उत्तराधिकार अधिनियम पारित कर यह निश्चित हुआ कि राजा संसद की स्वीकृति के बिना न तो विदेश जा सकता है और न ही युद्ध की घोषणा कर सकता है। यह उत्तराधिकार अधिनियम था जो 1701 में पारित किया गया। अब छठा काल आता है, अंतिम काल, हैनोवर काल। और यह काल जो है 1417 से प्रारंभ होता है और यह आज तक जारी है। और इसमें क्या होता है, संसदीय प्रजातंत्र या जनतंत्र का विकास इसके अंतर्गत होता है। जो वर्तमान स्थिति ब्रिटेन की है वो हैनोवर काल से उसका विकास हुआ है। सोलह निवासी के जो अधिकार पत्र था, राजपद पर संसद की सर्वोच्चता स्थापित हुई गई थी बिल ऑफ राइट्स से। चौदह सौ सत्रह, सत्रह सौ चौदह में साम्राज्ञी एन, महारानी जो थी उस समय उसका नाम था एन, की मृत्यु पर उत्तराधिकार अधिनियम अभी पढ़ा था हम लोगों ने, अनुसार हैनोवर का जॉर्ज प्रथम ब्रिटेन का सम्राट बनता है। हैनोवर का जॉर्ज, हैनोवर प्रदेश का जॉर्ज प्रथम सम्राट बन जाता है। यहीं से संसदीय जनतंत्र का विकास प्रारंभ होता है, जिसने 20वीं सदी के पूर्वार्ध तक पूर्णता प्राप्त कर ली। जो संसदीय जनतंत्र का विकास प्रारंभ होता है हैनोवर के जॉर्ज प्रथम के ब्रिटेन की गद्दी पे बैठने के समय वह 20वीं सदी तक पूर्णता को प्राप्त कर लेता है। और जो संसदीय जनतंत्र का जो विकास है उसके निम्न चरण है। पहला है राजा की वास्तविक शक्तियों का पतन। जब संसद की प्रभुसत्ता स्थापित होती है तो राजा की शक्तियों का पतन होना प्रारंभ हो जाता है। हैनोवर वंश के सिंहासनारूढ़ होने के पहले तक राजा का मंत्रियों की नियुक्ति और पदच्युति में पर्याप्त हाथ रहता था। हैनोवर वंश के शासक जब सिंहासन पर बैठे उससे पहले तक राजा का मंत्रियों की नियुक्ति और उनको पद से हटाने में पर्याप्त हाथ रहता था। हैनोवर काल से राजा के इस अधिकार का पतन हो गया और ये अधिकार पार्लियामेंट के हाथ में पहुँच गए। मंत्रियों को हटाने और उनको नियुक्त करने का अधिकार राजा के स्थान पर किसको प्राप्त हो गया? पार्लियामेंट या संसद को। साम्राज्ञी महारानी विक्टोरिया तक आते आते सम्राट एक संवैधानिक शासक मात्र बनकर रह जाता है। जो आज भी ब्रिटेन का जो सम्राट है वह क्या है? संवैधानिक शासक। दूसरा जो विकास है वो देखिए आप, मंत्रिमंडलीय प्रणाली का विकास। संसदीय जनतंत्र का प्रमुख जो विशेषता है वो मंत्रिमंडल ये प्रणाली होती है। तो हैनोवर काल के पूर्व तक मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता था? सम्राट करता था हैनोवर काल के पहले। और मंत्रिमंडलीय प्रणाली का पूर्ण विकास उस समय नहीं हो पाया था। लेकिन हैनोवर राजा जॉर्ज प्रथम अंग्रेज़ी भाषा से, देखिए घटना चक्र आप देखिए कि हैनोवर राजा जॉर्ज प्रथम अंग्रेज़ी भाषा से परिचित नहीं थे, वे अंग्रेज़ी भाषा नहीं जानते थे और इंग्लैंड की राजनीति में उनकी कोई रुचि नहीं थी। तो उन्होंने क्या किया, कैबिनेट या मंत्रिमंडल की बैठकों में सम्मिलित होना बंद कर दिया। तो सम्राट ने क्या किया, व्हीग पार्टी, नाम है पार्टी का, व्हीग पार्टी के नेता सर रॉबर्ट वॉलपोल को कैबिनेट की अध्यक्षता का कर्तव्य सौंप दिया। व्हीग पार्टी के नेता सर रॉबर्ट वॉलपोल को कैबिनेट या मंत्रिमंडल की अध्यक्षता का कार्य सौंप दिया। तो इस प्रकार रॉबर्ट वॉलपोल जो है ब्रिटेन का प्रथम प्रधानमंत्री बन जाता है। ठीक है, एक संयोग या घटना चक्र आप देखिए कि राजा जो जॉर्ज प्रथम है उन्हें अंग्रेज़ी नहीं आती, इंग्लैंड की राजनीति में उन्हें कोई रुचि नहीं थी और उन्होंने कैबिनेट की बैठकों में सम्मिलित होने से मना कर दिया। तो उनकी अध्यक्षता का, मंत्रिमंडल की अध्यक्षता का कर्तव्य किसे सौंप दिया? व्हीग पार्टी के नेता रॉबर्ट वॉलपोल को। और वॉलपोल जो हैं ब्रिटेन के प्रथम प्रधानमंत्री कहलाते हैं या बन जाते हैं। धीरे धीरे मंत्रिमंडलीय प्रणाली के अन्य सिद्धांतों का भी विकास होता रहा। आगे चलते हैं हम। लोक सदन, दो सदन आपको बताए थे मैंने ब्रिटिश पार्लियामेंट के, लॉर्ड सभा और लोक सदन। ठीक है, तो लोक सदन का लोकतंत्रीकरण होता है, एक विकास है संसदीय प्रजातंत्र का। यद्यपि सत्रहवीं सदी में संसद ने सर्वोच्चता प्राप्त कर ली थी, किंतु अब भी वह पर्याप्त शक्तिशाली नहीं हो पाई थी। क्या वजह थी? क्योंकि वह जनता के बहुत छोटे भाग का ही प्रतिनिधित्व करती थी। उसमें जनता के बड़े भाग को अभी भी कोई प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं था। बड़े भाग को प्रतिनिधित्व कब प्राप्त होगा? अब देखिए, संसद के अंदर और बाहर संसदीय मताधिकार को व्यापक करने के लिए आंदोलन चला कि जनता के अधिकांश अधिक भाग को प्रतिनिधित्व प्राप्त करने के लिए आवश्यक था कि मताधिकार को व्यापक बनाया जाए, यानी अधिक से अधिक लोगों को मत देने का अधिकार दिया जाए। तो इसके लिए संसद के अंदर और संसद के बाहर अधिकार चलाया गया मताधिकार को व्यापक करने के लिए, जिसके परिणाम स्वरूप सन 1832 में एक सुधार कानून लाया जाता है और इसके द्वारा कुछ सीमित रूप में मिडिल क्लास के जो लोग थे, मध्यम वर्ग के जो लोग थे, उनको मताधिकार प्रदान कर दिया जाता है। और इन सुधारों को अठारह सौ सड़सठ, चौरासी और 1918 के सुधारों द्वारा और व्यापक किया गया। और 1928 का जो अधिनियम था उस उसमें सार्वजनिक वयस्क मताधिकार को स्वीकृति देते हुए 21 वर्ष और इससे अधिक आयु के सभी स्त्री पुरुषों को मताधिकार प्रदान कर दिया जाता है। इस प्रकार लोक सदन का लोकतंत्रीकरण हो जाता है, क्योंकि उसमें जनता के अधिक भाग को प्रतिनिधित्व दे दिया गया। अब 1970 में क्या किया, एक विधेयक लाया गया और जो 21 वर्ष की आयु थी उसको घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया और 18 वर्ष और इससे अधिक की आयु के प्रत्येक व्यक्ति को वहाँ पर मताधिकार प्राप्त हो गया। इस प्रकार लोक सदन का वहाँ पर लोकतंत्रीकरण होता है। अब नेक्स्ट है लोक सदन की तुलना में लॉर्ड सभा की शक्तियों का पतन।
लोक सदन शक्तिशाली होगा तभी लोकतंत्र वहाँ मजबूत होगा, संसदीय प्रजातंत्र मजबूत होगा। तो वहाँ धीरे धीरे क्या किया गया, लोक सदन की तुलना में लॉर्ड सभा की शक्तियों का पतन वहाँ पर होता है। हम देखते हैं किस प्रकार। अठारहवीं सदी तक लोक सदन पर लॉर्ड सभा का आतंक छाया रहता था। लॉर्ड सभा जो थी वह लोक सदन पर हावी रहती थी, किंतु लोकतंत्र के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए यह आवश्यक था कि लोक सदन की तुलना में लॉर्ड सभा की शक्तियों को कम किया जाए। तो 1832 का सुधार कानून लॉर्ड सभा की शक्तियों को कम करने के उद्देश्य ही लाया गया था और वह जो सुधार कानून था वह लॉर्ड सभा की इच्छा के विरुद्ध ही पारित हुआ। तो लॉर्ड सभा को जो इच्छा थी उसकी अवहेलना की गई। तो पहली बात 1832 के कानून के द्वारा ही लॉर्ड सभा की तुलना में लोक सदन थोड़ा मजबूत होता हुआ दिखाई देता है और इस समय से लॉर्ड सभा की शक्तियाँ कम होनी प्रारंभ हो जाती हैं 1832 के सुधार कानून के पारित होने के समय से ही। 19वीं सदी में यह परंपरा स्थापित हो गई थी कि वित्तीय विषयों में जो फाइनेंस के जो सब्जेक्ट थे, मैटर थे, उनमें अंतिम शक्ति लोक सदन की ही है। लेकिन 1910 में क्या होता है, लॉर्ड सभा ने लॉयड जॉर्ज, वहां के प्रधानमंत्री थे, लॉयड जॉर्ज के प्रगतिशील बजट को अस्वीकार कर दिया और इस परंपरा को भंग कर दिया कि जो वित्तीय मामलों में लोक सदन की आ, शक्ति मजबूत हुई थी वित्तीय मामलों में, उसको 1910 में लॉर्ड सभा द्वारा भंग कर दिया गया। तो ऐसी स्थिति में क्या हुआ, एक गतिरोध उत्पन्न हो गया। तो 1911 में एक संसदीय अधिनियम वहां पारित किया गया और लॉर्ड सभा की शक्तियों को कम कर दिया गया और ये शक्तियां उन्नीस सौ उनचास के संसदीय अधिनियम से और भी कम कर दी गई। अब क्या हुआ, लोक सदन की तुलना में लॉर्ड सभा की शक्तियां कम करके इंग्लैंड में लोकतंत्र पूर्ण रूप से स्थापित वहां हो जाता है। इस प्रकार 1400 वर्षों के संवैधानिक विकास के आधार पर ब्रिटेन ने अपनी संवैधानिक और राजनीतिक शक्ति को प्राप्त किया और जो इसकी विशेषता रही प्रमुख स्थिर गति और शांतिपूर्ण तरीका, यानी धीरे धीरे हुआ और शांतिपूर्ण तरीके से हुआ, जो हमने गौरवपूर्ण क्रांति के दौरान देखा। और इस संविधान की जो दिशा थी, कुछ बाधाओं रुकावटों के बावजूद राजतंत्र से लोकतंत्र की ओर रही है। ठीक है, एक और चीज हम देख लेते हैं, संसदीय लोकतंत्र में राजनीतिक दलों का भी उदय होता है। प्रतिनिधि सरकार में राजनीतिक दलों का उदय अवश्यंभावी है। एक अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र। जब अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र होता है तो राजनीतिक दलों का उदय होने लगता है, हो जाता है अवश्य रूप से। 18वीं शताब्दी तक किसी दल का उदय नहीं हुआ। क्रामवेल के समय कैवेलियर्स तथा राउंड हेडर्स, चार्ल्स द्वितीय के काल में कोर्ट और कंट्री, स्टुअर्ट काल में पिटिशनर्स और एमोर्स एमोर्स परस्पर विरोधी गुट के रूप में हमें दिखाई देते हैं और 18वीं और 19वीं शताब्दी में मंत्रिमंडलात्मक प्रणाली के विकास के साथ राजनीतिक दलों का विकास भी होने इंग्लैंड में लग जाता है। तो यह राजनीतिक ब्रिटेन के संविधान के विकास की कहानी है, संवैधानिक विकास की कहानी है। इसमें जो घटनाएं हम लोगों ने पढ़ी हैं उनका ज्ञान होना बहुत आवश्यक है ताकि हम ब्रिटेन के संविधान को समझ सकें, क्योंकि उन्हीं के प्रसंग में, उन्हीं के संदर्भ में हम बाकी चीजों को अच्छे से समझ पाएंगे, जान पाएंगे। ठीक है, तो ये टॉपिक पूरा होता है। सेकंड वीडियो में हमने इसको पूरा किया है, लेकिन इस हम आपको एक गृह कार्य, एक असाइनमेंट हम आपको दे रहे हैं जिसमें आपको ये निम्न बिंदु हैं जिन पर आपको टिप्पणी लिखकर अभ्यास करना है। जैसे नियंत्रित राजपथ क्या था, स्थानीय स्वशासन क्या था, विटनेस मोड क्या थी, इस प्रकार ये सारे टॉपिक आपको असाइनमेंट के रूप में दिए जा रहे हैं। इन पर आप संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, इनको जानने का प्रयास कीजिए। ये घटनाएं क्या थी, गौरवपूर्ण क्रांति क्या थी, अधिकार पत्र क्या था, सर रॉबर्ट वॉलपोल कौन थे, काबाल क्या था, ये सब आपको पता होना जरूरी है। वो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको इन दो वीडियो में जो सामग्री आपको दी गई है या जो पढ़ाया गया है उसमें मौजूद है। आशा है आपको ये सारी जानकारी समझ में आई होगी या आपको लाभदायक या उपयोगी लगी होगी। धन्यवाद। और एक चीज, ये जो दोनों वीडियो की जो अध्ययन सामग्री है इसको आप पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, दूसरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद।